चलिए मित्रों, तो फिर अब हम 19 से लेकर 24 मई यानी कि मई 2024 के पार्ट 4 वाले Current Affairs को कवर करेंगे। ये तकरीबन 19, 20, 21, 22, 23, 24, 6 दिनों के Current Affairs हैं, तकरीबन एक वीक के Current Affairs हैं। डायरेक्ट चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहला जो Current Affair हमारे सामने आएगा, it is WHO updated its bacterial priority pathogen list BPPL 2024। तो इसको 2017 से पब्लिश किया जा रहा है लगातार, ठीक है। ये एक ऐसा ग्लोबल टूल है जो एक बेसिस बनाता है ऐसी एक्टिविटीज के लिए जिसमें आपका एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस AMR का सर्विलेंस किया जाता है और कंट्रोल किया जाता है। तो जो अपडेटेड BPPL list 2024 है, इसमें 15 फैमिलीज एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट यानी कि ABR pathogens की जोड़ी गई हैं, ठीक है। ये जो पैथोजेंस हैं इनको क्रिटिकल ग्रुप, हाई ग्रुप और मीडियम ग्रुप की कैटेगरी में रखा गया है। रिसर्च और डेवलपमेंट के बेसिस पे इनकी प्रायोरिटी डिसाइड की गई है कि पब्लिक हेल्थ मेजर्स के लिए कितने ज़्यादा आपके किस कैटेगरी में लाए करते हैं, ठीक है। AMR की बात करेंगे तो AMR तब आपका होता है जब हमारे माइक्रोब्स, माइक्रोब्स में कौन-कौन आ जाता है, बैक्टीरिया, फंगाई, पैरासाइट, वायरसेस वगैरह, ये इवॉल्व हो जाते हैं। जो एग्जिस्टिंग एंटी माइक्रोबियल ड्रग्स हैं उनके ऊपर ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होते, ठीक है। ये जो इवॉल्व पैथोजेंस होते हैं ना, इनको फिर हम सुपर बग्स की कैटेगरी में डालते हैं। AMR की स्प्रेड के कॉजेस क्या होते हैं? बायोलॉजिकल देखा जाए तो जीन ट्रांसफर जो रहता है वो एक मेजर कॉज आ जाता है, म्यूटेशन वगैरह। सोसाइटल की बात करें तो इनअप्रोप्रिएट ये यूज किया जाता है एंटीबायोटिक्स का, वो भी एक इंपॉर्टेंट रोल आ जाता है। और इन एडिक्वेट डायग्नोस्टिक, प्रॉपर तरीके से डायग्नोसिस नहीं किया गया है, पुअर इन्फेक्शन कंट्रोल वगैरह, ये सब कुछ मेजर रीजंस इसकी कैटेगरी में आ जाते हैं। फिर हम बात करते हैं दिल्ली हाई कोर्ट ने पर्सनैलिटी राइट्स की प्रोटेक्शन दी है एक फेमस बॉलीवुड एक्टर को। हाई कोर्ट ने एक इंटरिम ऑर्डर में बहुत सारी एंटिटीज को रिस्ट्रेन किया है, जैसे कि भाई हमारे ई कॉमर्स के स्टोर्स हो जाते हैं, ठीक है, एआई चैटबॉट्स वगैरह हो जाते हैं, कि भाई वो एक्टर का नाम यूज नहीं करेंगे, इमेज यूज नहीं करेंगे, वॉइस यूज नहीं करेंगे, और बाकी जो लाइकनेस है, लाइक उनको, उनका कुछ फ्रेज वगैरह है, झकास है ना, इस टाइप की चीज़ों को बिना उनके कंसेंट के यूज नहीं किया जाएगा। अब अगर हम पर्सनैलिटी राइट्स की बात करें तो पर्सनैलिटी राइट्स का मतलब होता है किसी भी ऐसे इंसान के राइट्स जिसके द्वारा वो अपनी पर्सनैलिटी को प्रोटेक्ट करता है। इसमें उसका नेम भी आ जाता है, उसकी वॉइस आ जाती है, उसके सिग्नेचर आ जाते हैं, उसकी इमेजेस आ जाती है, या फिर ऐसा कोई फीचर जो कि उसकी पर्सनैलिटी के साथ में जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है। तो personality rights are not explicitly mentioned in any statute in India, लेकिन ये आपके राइट टू प्राइवेसी के अंडर में लाई करते हैं। राइट टू प्राइवेसी के और राइट टू प्रॉपर्टी जो आ जाती है इनके अंडर में लाई करते हैं। आप देखो इसमें दो भाई हमारे कंपोनेंट्स होते हैं, एक होता है राइट टू पब्लिसिटी, ठीक है, मतलब कि अपनी इमेज को बचा के रखना, right to protect one's image and likeness from being commercially, कि भाई आप किसी भी बंदे की इमेज या पर्सनैलिटी या फिर किसी और चीज को आप कमर्शियली उसको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, कमर्शियली उसको यूज कर रहे हैं उसकी परमिशन के बिना, है ना। तो इसमें हमारा ट्रेडमार्क्स एक्ट 1999 और कॉपीराइट एक्ट 1957 आ जाता है। वहीं अगर हम राइट टू प्राइवेसी की बात करें तो राइट टू प्राइवेसी का मतलब होता है कि अपनी पर्सनैलिटी को रिप्रेजेंट ना होने देना बिना पब्लिकली, बिना परमिशन के, है ना। ये आ जाता है आर्टिकल 21 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में, और सुप्रीम कोर्ट का जो जज केस रहा था जस्टिस के एस पुत्तस्वामी, है ना, 2017 का, जिसके बारे में कई सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, वो भी इसी के अंदर शामिल होता है। अब उसके बाद एक और चीज आती है भाई, that is called as posthumous personality rights. मरणोपरांत क्या पर्सनैलिटी राइट्स रहते हैं? डिफेमेशन सूट जो है वो आपका इंडियन पीनल कोड, अब तो शायद बीएनएस चेंज हो गया, उसमें आ, दायर किया जा सकता है for derogatory representation of any deceased person reputation और देयर फैमिली। किसी भी मरणोपरांत व्यक्ति के लिए आप किसी तरह का डेरोगेटरी रिप्रेजेंटेशन कर रहे हो, उसको मूवीज में या फिर दूसरी जगह पर आप उनको गलत तरीके से दिखा रहे हैं, है ना, उनकी फैमिली के बारे में कुछ गलत रेपुटेशन आप डाउन कर रहे हो, तो फिर डिफेमेशन यानी कि मानहानि का सूट दायर किया जा सकता है, ठीक है। एम्बलम्स और नेम्स आ जाता है prevention of improper use act 1950, ये अनऑथराइज्ड यूज डिग्निटरीज के नाम्स का, उनके सिंबल्स का बचाता है, ठीक है। और इसके बारे में कुछ हमारे इंपॉर्टेंट जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट भी रहे हैं। एक तो रहा है भाई हमारा आईसीसी डेवलपमेंट लिमिटेड, ठीक है, versus RV enterprises 2003, Delhi high court के अंदर का केस था। आ, उसके बाद Arun Jaitley versus network solutions, Deep Jayakumar, Deepa Jayakumar versus A L Ajay 2019 Madras high court. ये सारे के सारे केसेस जो है इन्हीं सारे टॉपिक्स के ऊपर डील करते हैं। फिर हम बात करेंगे severe decline in large farmland trees in India over the past decade study. तो ये जो फाइंडिंग्स की गई हैं ये सैटेलाइट इमेजरी के ऊपर, एनालिसिस के ऊपर बेस्ड है, जो कि रिसर्चर्स ने की है यूनिवर्सिटी ऑफ कोपेनहेगन, जो कि डेनमार्क में सिचुएटेड है, ठीक है। ये कुछ कंसर्न्स रेज करते हैं कि एनवायरमेंट और एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़े हैं। इनके हिसाब से जो 11% फुली ग्रोन ट्रीज हैं 2010 से लेके 2011 के बीच में, ये अब विजिबल नहीं है जब इनको 2018-2022 में रिव्यू किया गया, यानी कि इनको काटा जा चुका है, ठीक है। इंडिया ने तकरीबन 5.6 मिलियन फुल ग्रोन ट्रीज को खोया है इन एग्रीकल्चरल लैंड्स ड्यूरिंग 2019 टू 2022, ठीक है। बहुत सारे हॉटस्पॉट एरियाज जो थे जहां पर आपके पेड़ काफी ज्यादा थे, उनके उस एरिया में से लार्ज फार्मलैंड ट्रीज की जो कैटेगरी होती है वो 50% तक कम पाई गई है। ऐसा तेलंगाना और महाराष्ट्र में काफ़ी देखा गया है, ठीक है। पोटेंशियल ड्राइवर ट्री लॉसेस भी आ जाते हैं, climate change, alterations in cultivation practices, low benefits वगैरह टी वगैरह ट्री वगैरह से मिलना, उस परसेप्शन को लेकर जब लोग चलते हैं तब। फिर अब बात करेंगे material vigilance programme of India MVPI। तो drugs controller general of India यानी कि DCGI, इन्होंने टाइमली रिपोर्टिंग मांगी है ऑफ एडवर्स इवेंट्स जो कि मेडिकल डिवाइसेस से जुड़े हुए हैं ऑन द MVPI platform. MVPI की बात की जाए तो इसको 2015 में लॉन्च किया गया था। 2018 से जो इंडिया फार्माकोपिया कमीशन जो है वो नेशनल कोऑर्डिनेशन सेंटर की तरह काम कर रहा है। इसमें अंडर होता क्या है कि medical device associated adverse events जिनको MDAE कहा जाता है उनको मॉनिटर करना है, अवेयरनेस डेवलप करनी है हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स में MDAE की आ, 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 क्या बोलते हैं इम्पैक्ट को लेके, इंपॉर्टेंस को लेके, ठीक है। MDAE जो है वो आपके clinical specialist, biomedical engineers, nurses, pharmacist, patient वगैरह किसी के द्वारा भी रिपोर्ट किया जा सकता है। इससे क्या होगा कि इससे रिस्क बेनिफिट रिस्क रेशियो जो है वो प्रॉपर तरीके से आपका नापा जाएगा, उसको इवेल्युएट किया जाएगा, मेडिकल डिवाइसेस का पब्लिक कॉन्फिडेंस वगैरह भी अचीव किया जाएगा। फिर बात करेंगे पिग बचरिंग स्कैम के बारे में। तो एक नए तरह का फाइनेंशियल फ्रॉड जो है जिसको पिग बचरिंग स्कैम कहा जा रहा है वो चल रहा है, है ना, वर्ल्ड वाइड इंक्लूडिंग इंडिया काफी ज्यादा प्रिवलेंट है। इसको एक और नाम से जाना जाता है, that is Sha Zhu Pan scam. ये बेसिकली एक ऐसे स्कैम को डिस्क्राइब करने के लिए यूज किया जाता है जो कि एक लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम में अकर होता है, जिसके द्वारा विक्टिम की मनी को ऑनलाइन ऐप्स के थ्रू रिपीटेडली बार बार आपका निकाला जाता है। क्रिमिनल्स क्या करते हैं, विक्टिम को डिजिटल रिलेशनशिप्स में ल्योर करते हैं, उनको वहां बुलाते हैं, एक तरीके से ट्रस्ट बिल्ड करते हैं, कन्विंस करते हैं और उनको फ्रॉडुलेंट स्कीम्स या प्लेटफॉर्म्स में इन्वेस्ट करने के लिए काफी ज्यादा अच्छे तरीके से कन्विंस करते हैं, है ना। जैसे फेक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म्स हो गए, love bombing, ghosting, encrypted messaging है, मैनिपुलेशन, क्रिप्टो में, डेटिंग एप्स में, इन्वेस्टिंग में, फोनी प्रोफाइल्स में, इन सब में। तो ये जो टर्म है पिग बचरिंग, ये आपका आता है स्कैमर्स की प्रैक्टिस से कि स्टार्टिंग में वो आपको फैटनिंग अप करते हैं, यानी कि स्टार्टिंग में वो आपको बेनिफिट्स देते हैं, उनका ट्रस्ट बिल्ड करते हैं, फिर उसके बाद उनको स्लॉटर करते हैं। फिर आते हैं ग्रेटर एडजुटेंट स्टॉर्क के बारे में। तो भाई पूर्णिमा देवी वर्मन जो है, ठीक है, इनका नाम है पूर्णिमा देवी वर्मन। इनको वाइटली गोल्ड अवार्ड दिया गया है। इसको ग्रीन ऑस्कर के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इन्होंने ग्रेटर एजुएंट जो स्टॉक है इसको लेप्टोपेटालस डुबियस भी कहा जाता है, इसके संरक्षण में एक बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। ठीक है, अगर हम ग्रेटर एजुएंट स्टॉक की बात करें तो इसको हरगिला नाम से भी जाना जाता है। ये 80% इनका डिस्ट्रीब्यूशन असम में है, बाकी का बिहार में है, उसके बाद जो है कंबोडिया में भी पाई जाती हैं। इनके हैबिटेट्स में वेटलैंड्स आ जाते हैं, वेटलैंड साइट्स पर ये काफ़ी ज़्यादा पाए जाते हैं। ठीक है, जो बड़े बड़े ट्रीज होते हैं वहाँ पर एक घोंसले बनाते हैं अपने, जिनकी ऐसे बड़े बड़े ट्रीज होते हैं जिनकी कैनोपीज इस तरह से क्लोज रहती है। ठीक है, बैम्बू के जो क्लैम्प्स होते हैं वहाँ भी बनाते हैं ये। हंटिंग, हैबिटेट डिस्ट्रक्शन, नेस्ट ट्रीज का गिरना, डिग्रेडेशन होना वेटलैंड्स का, ये सब आपके कुछ ऐसे कॉजेज आ जाते हैं जो इनके लिए थ्रेट साबित हो रहे हैं। आईयूसीएन ने इनको नियरली थ्रेटेंड की सूची में रखा हुआ है। और पूर्णिमा देवी बर्मन के बारे में मैंने पहले भी कवर किया था, इन्होंने एक वुमेन आर्मी बनाई है जिसको हरगिला आर्मी के नाम से जाना जाता है, जो कि ग्रेटर एजुएंट स्टॉक को बचाने के लिए ही काम करती है। फिर हम बात करेंगे कैल्शियम कार्बाइड की, तो F S S A I ने फ्रूट ट्रेडर्स को अलर्ट किया है कि भाई आपको कैल्शियम कार्बाइड जो है, जो आप फ्रूट्स को पकाने के लिए यूज करते हैं उसमें कंप्लाइंस लाना है, यानी कि उसमें प्रॉपर तरीके से यूज करना है ना। कैल्शियम कार्बाइड की बात करते हैं तो इसको प्रिपेयर किया जाता है क्विक लाइम को गर्म करने के साथ साथ इसमें कोक जोड़ा जाता है, ठीक है। और फिर उसके बाद क्या होता है कि आपकी एसिटिलीन जो गैस होती है वो रिलीज होती है, जिसके अंदर हार्मफुल ट्रेसेस पाए जाते हैं आर्सेनिक के और फॉस्फोरस के। तो जो कैल्शियम कार्बाइड का यूज किया जाता है फ्रूट्स वगैरह को पकाने के लिए, इसको फूड सेफ्टी और standards prohibition and restrictions on sales regulation 2001 के अंडर में प्रोहिबिट किया जा चुका है। सेफर अल्टरनेटिव मतलब कि फ्रूट राइपनिंग के जो है वो आपके देखे जा रहे हैं। एथिलीन गैस जो है अगर इसका कंसंट्रेशन 100 ppm पहुंच जाता है तो ये काफी ज्यादा हार्मफुल रहती है, ठीक है। मतलब कि क्रॉप वैरायटी, मैच्योरिटी, इन सब ये सारे फैक्टर्स तो हमारे आ ही जाते हैं। फिर हम बात करेंगे बीज और उनके बिहेवियर के बारे में, तो यूएन ने मई 20 को वर्ल्ड बी डे के तौर पे डिजिग्नेट किया है। बीज हमारे होते हैं पॉलिनेटर्स, जो कि फूड सिक्योरिटी और बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करने में एक इंपॉर्टेंट रोल निभाते हैं। हनी बी की अगर हम बात करें तो हनी बी के पास होती है टोटल 6 लाख, 4 विंग और 5 आई, ठीक है। इनके बिहेवियर की बात करें तो हनी बी वैगल डांस जो रहती है वो परफॉर्म करती है अपने आ, जो फूड सोर्सेज की लोकेशन होती है उसको कम्युनिकेट करने के लिए। इसके साथ साथ एक और वर्ड आता है जिसको कहा जाता है प्रोपेलिस।
ये एक रेजिन जैसा सब्सटेंस रहता है जो हनी बीज के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है, जिससे आपके क्रैक्स वगैरह जो होते हैं उनको रोका जाता है। हाइव्स के अंदर जो क्रैक्स वगैरह होते हैं उनको रोका जाता है, हाइव्स को इन्वेडर से रोका जाता है कि भाई, और उसके साथ साथ बैक्टीरियल और फंगाई का बिल्डअप हाइव के अंदर मधुमक्खी के छत्ते के ऊपर रोका जाता है। ठीक है, इंटरनेशनल पॉलिनेटर इनिशिएटिव यानी कि आईपीआई कुछ इनिशिएटिव है जो हनी बीज के लिए उठाया गया है। फिर बात करेंगे फकीर लाला शाह 1774 1890 की, तो Indo Bangla Indo Bangla Baul music festival जो है ये ढाका में ऑर्गेनाइज किया गया। टू सॉरी टू फिफ्टियथ एनिवर्सरी मनाई गई फकीर ललन शाह। रामकृष्ण परमहंस और स्वामी विवेकानंद जो थे उनके समकालीन थे ये। इन्होंने लालोन अखरा जो है, अखाड़ा सॉरी, उसकी स्थापना की, जिसमें दस हजार के अराउंड फॉलोअर्स थे अक्रॉस ऑल रिलीजन्स। इनको फादर ऑफ बाउल म्यूजिक के नाम से भी जाना जाता है। 2008 में बाउल सॉन्ग्स जो है उनको क्या किया गया है, उनको यूनेस्को ने यूनेस्को ने अपनी इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज, इनटेंजिबल जिसको छुआ नहीं जा सकता, कल्चरल हेरिटेज ऑफ ह्यूमैनिटी की लिस्ट में शामिल किया है। इसके साथ साथ रविन्द्रनाथ टैगोर और नजरुल इस्लाम जैसे पर्सनैलिटीज को भी इन्होंने इन्फ्लुएंस किया है। फिर हम बात करेंगे European Union investigates Meta platforms over child safety. तो मेटा प्लेटफॉर्म्स लाइक हमारा फेसबुक आ जाता है, Instagram वगैरह आ जाते हैं, इन्होंने डिजिटल सर्विसेज एक्ट डीएसए जो है उनको ब्रीच किया है। डीएसए आपका ईयू के द्वारा इनेक्ट किया गया था, जिसमें ये उन्होंने कंप्लाइंस डाला कि डिजिटल कंपनीज जो है उनको जिम्मेदार यानी कि लाइबल ठहराया जाएगा जो भी disinformation, shopping scam, child abuse या बाकी ऑनलाइन हार्म्स की चीजें उनके प्लेटफॉर्म पे रन कर रही है उसके लिए। इंडियन गवर्नमेंट ने भी बच्चों को ऑनलाइन बचाने के लिए कुछ इनिशिएटिव लेके आए हैं, जैसे कि हमारा सेक्शन 67 बी आ जाता है आईटी एक्ट 2000 का। इसके अंडर में काफ़ी स्ट्रिंजेंट पनिशमेंट्स की बात की गई है फॉर पब्लिशिंग, ट्रांसमिटिंग और viewing child sexual abuse material online. ठीक है, इसके बाद भाई हमारा IT intermediary guidelines and digital media ethics code rules 2021 भी आता है। इसमें यूजर्स को एम्पावर किया जाता है कि वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को उनकी सेफ्टी के लिए अकाउंटेबल ठहरा सकें। ठीक है, और digital personal data protection act 2023 भी आ जाता है, जिसमें वेरीफाइबल कंसेंट चाहिए होती है फ्रॉम द लीगल गार्डियन इससे पहले कि आप किसी बच्चे के पर्सनल डेटा को प्रोसेस करें। फिर बात करेंगे वर्ल्ड हाइड्रोजन समिट 2024 की, जिसको कंडक्ट किया गया रॉटरडैम नीदरलैंड में। इसको ऑर्गेनाइज किया गया था सस्टेनेबल एनर्जी काउंसिल के द्वारा।
सस्टेनेबल एनर्जी काउंसिल, ठीक है। पार्टनरशिप थी भाई नीदरलैंड की गवर्नमेंट के साथ। इस समिट में ministry of new and renewable energy जो है उन्होंने इंडियन पवेलियन को सेटअप किया और हमारे देश के जो एडवांसमेंट ग्रीन हाइड्रोजन टेक्नोलॉजी में हुए हैं उसके बारे में दुनिया को बताया। ग्रीन हाइड्रोजन यानी कि जी एच टू, इसको इस, आ, मतलब कि इसको हाइड्रोजन के तौर पर ही डिफाइन किया जाता है, लेकिन यह हाइड्रोजन प्रोड्यूस की जाती है जब आप वाटर को स्प्लिट करते हैं हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अंडर में, ठीक है। ये लेकिन किया जाता है रिन्यूएबल इलेक्ट्रिसिटी के यूज के बाद में। जनरली आपका सोलर और विंड पावर्ड जो फोटो कैटालिसिस होता है या इलेक्ट्रो कैटालिसिस होता है वाटर का, वो किया जाता है। इसका यूज भी बहुत ज़्यादा होता है। आईसी इंजन जो रहते हैं, इंटरनल कंबशन इंजन होते हैं, उनमें यूज किया जा रहा है। इसके साथ साथ H two plus natural gas का जो ब्लेंड है उससे हीट जनरेट की जा रही है, जिसके एमिशंस कम पाए जाते हैं, जो आपका नेचुरल गैस के कंपेरिजन में कम पाए जाते हैं ना। नेचुरल गैस में जितने एमिशंस निकल रहे हैं उतने H two plus natural gas के एमिशन उसके ब्लेंड के बाद जो हमारा फ्यूल तैयार किया जा रहा है उससे कम हो रहा है। इसके सॉरी हाँ उससे ज़्यादा हो रहा है। और उसके साथ साथ एच टू जो फ्यूल सेल्स हैं उनको यूज किया जा रहा है व्हीकल्स को रन करने के लिए। ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी जो है उनको नोडल अथॉरिटी बनाया गया है, जो कि एजेंसीज को एक्रेडिटेशन देंगी, उनकी प्रॉपर मॉनिटरिंग, वेरिफिकेशन और सर्टिफिकेशन का जो पूरा प्रोसेस है G S two production projects के लिए, उसके लिए। फिर बात करेंगे World Bank release report titled water for shared prosperity. तो ये जो रिपोर्ट है इसको रिलीज किया गया टेंथ वर्ल्ड वाटर फोरम, ठीक है। टेंथ वर्ल्ड वाटर फोरम जो है आपका ये बाली इंडोनेशिया में कंडक्ट किया गया। की फाइंडिंग्स की बात अगर हम करें तो population growth, urbanisation, climate change, ये ग्लोबल वाटर एक्सेस में एक डिस्पैरिटी क्रिएट कर रहे हैं। 2022 की बात करें तो 197 मिलियन जो लोग थे उनको साफ पानी पीने को नहीं मिला और 211 मिलियन जो लोग थे उनको बेसिक सैनिटेशन फैसिलिटीज नहीं मिली। ग्लोबली देखा जाए तो 450 मिलियन जो लोग हैं वो हाई पॉवर्टी और लो वाटर एक्सेस हॉटस्पॉट्स में रह रहे हैं। लो इनकम कंट्रीज में वाटर सर्विसेज की जो एक्सेस है वो तकरीबन आ, क्या बोलते हैं आधे से कम स्कूलों में पाई जा रही है। वर्ल्ड वाटर फोरम की बात करें तो हर तीन साल में इसको कंडक्ट किया जाता है, को होस्ट किया जाता है वर्ल्ड वाटर काउंसिल के द्वारा और कोई होस्ट कंट्री भी साथ में एसोसिएटेड रहती है। फिर बात करेंगे Gopichand Thotakura becomes first Indian space tourist. तो आंध्र प्रदेश से बिलोंग करते हैं ये, सिक्स क्रू मेंबर्स में से एक थे जिनको सब ऑर्बिटल स्पेस फ्लाइट के लिए चूज किया गया of Blue Origin New Shepard 25 यानी कि एन एस ट्वेंटी फाइव मिशन के लिए।
एन एस ट्वेंटी फाइव एक रॉकेट सिस्टम है जिसको डिजाइन किया गया है जो एस्ट्रोनॉट्स को और रिसर्च पेलोड्स को कार्मन लाइन से बियॉन्ड ऊपर की तरफ ले जाएगा। आप सबको पता है कार्मन लाइन जो रहती है वो अर्थ के सरफेस से 100 किलोमीटर की विसिनिटी में ऊपर की तरफ पड़ती है और इसको बाउंड्री माना जाता है, जिसके बाद हमारा अंतरिक्ष स्टार्ट हो जाता है, यानी कि इसके नीचे हमारा एटमॉस्फेयर माना जाता है, इसके ऊपर स्पेस को कंसिडर किया जाता है। अब देखो स्पेस टूरिज्म की अगर हम बात करते हैं तो एक तो भाई हमारा स्पेस टूरिज्म आ जाता है सब ऑर्बिटल, सब ऑर्बिटल स्पेसक्राफ्ट। इसमें पैसेंजर्स को जस्ट कार्मन लाइफ के बियॉन्ड ले जाया जाता है, जिसके द्वारा वो एंटी ग्रेविटी वाली चीज़ों को फील कर सकते हैं। N S twenty five mission sub orbital mission है और दूसरा आ जाता है ऑर्बिटल स्पेसक्राफ्ट। ये पैसेंजर्स को कार्मन लाइन से काफी ज्यादा बियॉन्ड लेके जाता है। फिर बात करेंगे F sixteen fighter jet controlled by artificial intelligence pilot operated experimentally. तो ए आई कंट्रोल्ड एफ सिक्सटीन यानी कि fourth generation fighter jet of the USA, इसका नाम दिया जा रहा है विस्टा। ठीक है, ए आई बेस्ड टेक्नोलॉजी जो है डिफेंस में उनको training, surveillance, logistics, cyber security, UAV, advance military weaponry, autonomous combat vehicles, robotics सबके लिए यूज किया जा रहा है। ठीक है, इंडियन मिलिट्री की अगर हम ए आई एडॉप्शन की बात करें तो 2019 में एक डिफेंस एआई प्रोजेक्ट एजेंसी यानी कि डायपा, ठीक है, और डिफेंस एआई काउंसिल यानी कि डीएआईसी, इनको एस्टेब्लिश किया गया। 2022 में गवर्नमेंट ने 75 प्रायोरिटी प्रोजेक्ट जो है जो कि एआई फॉर डिफेंस से रिलेटेड थे उनको पब्लिश किया। इसके साथ साथ डीआरडीओ जो है हमारी उसने कुछ डेडिकेटेड लेबोरेटरीज बना रखी है ताकि एप्लीकेशन ओरिएंटेड रिसर्च एआई में की जा सके, such as Centre for Artificial Intelligence and Robotics C A I R bank. फिर उसके बाद ICC prosecutor seeks arrest warrants for Israel's prime minister and Hamas leaders. तो आईसीसी जो है हमारी एक परमानेंट इंटरनेशनल कोर्ट है जिसको एस्टेब्लिश किया गया है to investigate, prosecute and try individuals जिनके ऊपर क्राइम्स कमिट करने के लिए एक्यूज किया गया है ना। कौन कौन से क्राइम्स, इसमें जेनोसाइड्स आ जाते हैं, ठीक है, crime against humanity, war crimes और क्राइम ऑफ एग्रेशन। इसका हेडक्वार्टर आ जाता है हैग नीदरलैंड में। इसको रोम स्टैट जो है आईसीसी का 1998 का, उसके हिसाब से इसको एस्टेब्लिश किया गया है। 124 कंट्रीज इसकी मेंबर्स हैं, यानी कि स्टेट पार्टीज है रोम स्टैट की ऑफ आईसीसी। इंडिया इसका मेंबर नहीं है। ठीक है, 18 जजेस आ जाते हैं जो कि 9 साल का टर्म सर्व करते हैं, नॉन रिन्यूएबल टर्म्स होती है। ICC national criminal justice system को रिप्लेस नहीं करता है, बट उनको क्या करता है, कॉम्प्लीमेंट करता है, यानी कि उनके साथ एडिशन में आता है। फिर हम बात करेंगे लुसाई ट्राइब की, तो एक रेयर हेमी पैरासिटिक टेरेस्ट्रियल प्लांट जिसको कहा जा रहा है T H E R I E R I, हाँ E I R, sorry E I R O S P E R M U M Lushai ओरम, ठीक है, कॉम्प्लिकेटेड नाम है, पिथेयर्सपोर्मम लुशाई ठीक है। इसको पाया गया है नेशनल पार्क ऑफ मिजोरम। कौन सा नेशनल पार्क है? नेशनल पार्क का नाम है फॉन, फॉन कुपुई, ठीक है, नेशनल पार्क ऑफ मिजोरम में पाया गया है। लुशाई ओरम जो है इसका नाम लुशाई ट्राइब जो है मिजोरम का उनके ऊपर रखा गया है। लुशाई ट्राइब की बात करें तो ये कुकी चिन ग्रुप के अंडर में आ जाते हैं, इनको मिजोस के नाम से भी जाना जाता है। रेशियली ये आपके मोंगोलॉइड जो, आ, रेस है उसको बिलोंग करते हैं। इनके ऑक्यूपेशन की बात की जाए तो जूम के साथ साथ ऑरेंज का कल्टीवेशन इनका मेन काम है। लुशाई को हेड हंटर कम्युनिटी के तौर पे भी जाना जाता है, ठीक है। पॉपुलर डांस जो रहता है इनका दैट इज कॉल्ड एज, मेरी राइटिंग इंप्रूव करनी ही पड़ेगी मुझे, बैम्बू डांस इसको कहा जाता है, ठीक है। इसको एक और नाम से जाना जाता है that is Cheraw dance. Basic unit जो लुशाई सोसाइटी की रहती है ये पैट्रियो लोकल जॉइंट फैमिली रहती है, जिसमें जनरली, आ, फादर की जो ओनरशिप होती है वो ज़्यादा रहती है। लुशाई सोसाइटी आपकी पेट्री लोकल जॉइंट फैमिली रहती है, जिसमें पेट्री, पेट्रीलिनियल डिसेंट और इनहेरिटेंस रूल फॉलो किए जाते हैं। फिर बात करेंगे कौंडिन्या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की, तो श्रीलंका गोल्डन बैक फ्रॉग है ना जो है उसको तकरीबन 200 साल बाद दोबारा से ढूंढा गया है इंडिया में कौंडिन्या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। कौंडिन्या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करते हैं तो ये लाई करती है चित्तूर में। ये चित्तूर डिस्ट्रिक्ट हमारे आंध्र प्रदेश के अंदर आ जाती है। यहाँ पर कुप्पम और पालमनेर रेंजेस आ जाती हैं। ये आंध्र प्रदेश की एकमात्र ऐसी सेंचुरी है जहाँ पर एशियन एलिफेंट्स पाए जाते हैं। कौंडिन्या और केगल ट्रिब्यूटरीज पलार रिवर की है, वो यहाँ से फ्लो करती हैं, ठीक है। पलार रिवर की ट्रिब्यूटरीज है, एक का नाम तो कौंडिन्या ही है, दूसरे का नाम है केगल। यहाँ पर बर्ड्स पाए जाते हैं, पार्ट्रिजेस, स्क्वाइल्स वगैरह। मैमल्स में Indian elephant, panther, sloth bear, wild boar, नील गाय, हाइना, जैकॉल वगैरह। फॉरेस्ट की बात करें तो यहाँ पर फॉरेस्ट पाए जाते हैं ड्राई डेसिडियस कैटेगरी के, हाँ ड्राई डेसिडियस कैटेगरी के, जो कि थॉर्नी स्क्रब यहाँ पर प्रीडोमिनेंट थोड़ा पाया जाता। फिर हम बात करेंगे मैतई सगोल की, तो मणिपुर गवर्नमेंट जो है उन्होंने अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस के साथ में कोलेबरेट किया है ताकि मणिपुरी पोनी जो है, ठीक है, मणिपुरी पोनी को बचाया जा सके। इसको मैतई सगोल भी कहा जाता है। ये सात रिकॉग्नाइज्ड हॉर्सेस की कैटेगरी में से एक आ जाते हैं। हॉर्स एंड पोनी ब्रीड्स जो इंडिया में, इंडिया ओरिजिन के ही पाए जाते हैं, उनमें से एक आ जाते हैं। बाकी तो भाई एक हमारा मारवाड़ी हो गया, ठीक है, उसके बाद एक आ जाता है काठियावाड़ी, उसके बाद एक आ जाता है जंस्कारी, ठीक है, आ, स्पीति, ये मारे, मार, मारवाड़ी और काठियावाड़ी हमारे हॉर्सेज हैं, जंस्कारी, स्पीति, भोटिया और कच्छी सिंधी, ठीक है। कच्छी सिंधी अगेन हमारा हॉर्स है, और ये जंस्कारी, स्पीति और गोतिया ये जो क्या है, ये हमारे पोनीज की कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। पोनीज की बात करें तो इनकी हार्ट, हाइट थोड़ी सी छोटी रहती है, यूनिक स्टेमिना, एजिलिटी, इंटेलिजेंस और स्पीड की वजह से जाना जाता है इनको। आ, मतलब बेसिकली जो ओरिजिनल हमारा जो पोलो का जो गेम है, है ना, ये बेसिकली पोनीज पे से स्टार्ट हुआ था। मॉडर्न पोलो यहीं से डिराइव किया गया है। ट्रेडिशनल जो सगोल कांगजई आपका मणिपुर का स्पोर्ट खेला जाता है, जो कि ये वुमेन प्ले कर रही है, यहीं से इसको डिराइव किया गया है। थ्रेट्स जो है, वेटलैंड्स कम हो रहे हैं, पोलो ग्राउंड्स वगैरह कम हो रहे हैं, इसकी वजह से इनके ऊपर जो है खतरे का बादल मंडरा रहे हैं। फिर बात करेंगे Supreme Court has set aside the furlough extension of double murder convict. तो फरलो सिस्टम जो है ये प्रिजन एक्ट 1984 के अंडर में आता है। ये लॉन्ग टर्म इम्प्रिजनमेंट के केसेस में दिया जाता है। किसी भी प्रिजनर की जो सेंटेंस होती है, जो सजा होती है, है ना, वो फरलो के टाइम में क्या कर दी जाती है, रेमिट कर दी जाती है। प्लस हर स्टेट को खुद के रूल्स और रेगुलेशंस बनाने पड़ते हैं फरलो से रिलेटेड। फिर ईरान की बात करेंगे, जिसने कल रात ही इसराइल के ऊपर बहुत सारी मिसाइलें दागी हैं और अब इसकी लंका लगने वाली है। कैपिटल है तेहरान, ठीक है। ईरान के जो प्रेसिडेंट है एक हेलीकॉप्टर क्रैश में मर गए। लैंड बाउंड्रीज की बात करें तो भाई यहाँ पर आपको नॉर्थ में अर्मेनिया दिखेगी, ठीक है, अजरबैजान जो है वो भी दिखेगी और तुर्कमेनिस्तान भी दिखेगा। अफगानिस्तान और पाकिस्तान जो है इसके ईस्ट में आ जाते हैं, इराक इसके वेस्ट में आ जाता है, तुर्की जो है वो इसके नॉर्थ वेस्ट में आ जाता है। मैरीटाइम बॉर्डर्स की अगर हम बात करेंगे तो भाई मैरीटाइम बॉर्डर्स में यहाँ पर और भी कंट्रीज आ जाती हैं, लाइक बहरीन हो गई, कुवैत हो गई, ओमान हो गई, कतर हो गई, सऊदी अरेबिया हो गई, ये सारी की सारी कंट्रीज यानी कि अरेबियन पेनिनसुला वाला पार्ट आ जाता है, ठीक है। पर्शियन गल्फ जो है भाई ये आपका सराउंडिंग वाटर बॉडीज है, गल्फ ऑफ ओमान जो है वो भी भाई इसकी सराउंडिंग बॉडीज है, ठीक है। हाईएस्ट पीक की बात करें तो आ जाता है माउंट दमावन, ठीक है, ये आ जाता है, ये लाई करता है अल्बुर्ज माउंटेन रेंज में। इसके साथ साथ ये हाईएस्ट वॉल्केनो भी है मिडिल ईस्ट का। मेजर रिवर्स में आ जाती है देह, कारखेह और उसके साथ साथ में दियाला प्लस कारून, ठीक है। नेचुरल रिसोर्सेज की बात की जाए तो ऑयल और नेचुरल गैस काफी ज्यादा मिलता है, coal, chromium, copper, iron और लेड, मैंगनीज, जिंक और सल्फर यहाँ पर काफी मात्रा में पाया जाता है। फिर हम बात करेंगे global land outlook thematic report on range lands and pastoralist relief. ये जो रिपोर्ट है इसको रिलीज किया गया है United Nations Convention to Combat Desertification. ये focus करती है रेंज लैंड्स और उनकी ह्यूमन कम्युनिटीज के बीच की रिलेशनशिप के बीच में, खासकर जो पास्टरलिस्ट रहते हैं, है ना, ताकि रेंज लैंड प्रोटेक्शंस के एरियाज को आइडेंटिफाई किया जा सके। अब ये जो रेंज लैंड्स होते हैं ये हमारे नेचुरल या फिर सेमी नेचुरल इकोसिस्टम रहते हैं जहां पर जानवरों को चराया जाता है, लाइव स्टॉक्स को, भेड़ों को या फिर वाइल्ड एनिमल्स जहां पर क्या करते हैं, चरते हैं। यहाँ पर जनरली आपके बहुत सारा कॉम्बिनेशन आ जाता है इकोसिस्टम्स का, यानी कि यहाँ पर ग्रास लैंड्स भी आ जाती हैं, इसके साथ साथ सेवेन्ना जो है वो भी आ जाते हैं, shrub lands, dry land, desert, steppes, mountains, open forest, agro forestry system सारे यहाँ पर कंबाइन करते हैं। इस रिपोर्ट की हाईलाइट्स की बात करें तो इसमें बोला गया है कि रेंज लैंड जो है ये टेरेस्ट्रियल सरफेस का 54% तक कवर करते हैं, जबकि 78% जो है वो आपका ड्राई लैंड्स की कैटेगरी में आता है। तकरीबन 50% तक जो रेंज लैंड्स हैं ये डिग्रेड कर रहे हैं, यानी कि यहाँ पर सॉइल फर्टिलिटी कम होती जा रही है, न्यूट्रिएंट्स इरोजन, सेलेनाइजेशन, एल्कलाइनाइजेशन और सॉइल कंपैक्शन हो रहा है, जिसकी वजह से प्लांट ग्रोथ हो रही है कम। ठीक है, ये जो डिग्रेडेशन हो रहा है इसकी वजह से लैंड यूज का पैटर्न चेंज हो जाएगा, क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ती चली जा रही है, सिटीज बढ़ रही हैं, अर्बन एक्सपेंशन हो रहा है, फूड की डिमांड बढ़ती चली जा रही है, फूड, फाइबर और फ्यूल डिमांड्स बढ़ती चली जा रही है, एक्सेसिव ग्रेजिंग हो रही है, जानवरों को ज़्यादा चराया जा रहा है, जमीन को खाली छोड़ा जा रहा है, और ऐसी पॉलिसीज हैं जिसमें ओवर एक्सप्लोटेशन जमीन का प्रमोट किया जा रहा है। फिर बात करेंगे competition commission of India, CCI celebrated its fiftieth fifteenth foundation day. ठीक है, सन 2009 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था अंडर द कंपटीशन एक्ट 2002। इनिशियली 2003 में क्रिएट किया गया था, लेकिन इसको जो इन्फोर्समेंट और रेगुलेटरी पावर्स है वो इस एक्ट के सब्सटेंशियल प्रोविजंस के बाद में लागू जब हुआ तब उसको मिली। ठीक है, न्यूक्लियर मतलब कि जो एंटी ट्रस्ट एनफोर्समेंट और रेगुलेशंस आ जाते हैं ये सब इसके 2009 में आपके फोर्स में है। ठीक है, चेयरपर्सन एक रहते हैं इनके, प्लस छह मेंबर्स रहते हैं जिनको अपॉइंट किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। फंक्शंस की बात की जाए तो कंपटीशन के ऊपर जो भी एडवर्स इफेक्ट चलते हैं ऐसी प्रैक्टिसेस को रोकना, जैसे कि गूगल के ऊपर 2022 में इन्होंने पेनल्टीज लगाई थी क्योंकि वो अपनी dominant position Android mobile device ecosystem में प्ले स्टोर के थ्रू लागू कर रहा था। ठीक है, इसके साथ साथ सस्टेनिंग कंपटीशन जो रहता है उसको प्रमोट करना है मार्केट में, जैसे कि सीसीआई ने आपकी एक जांच बिठाई थी एप्पल की अगेंस्ट। ठीक है, क्यों? क्योंकि वो ऐप डेवलपर्स को फोर्स कर रहे थे कि भाई वो इन ऐप पेमेंट सॉल्यूशन को ही लागू करें। इसके साथ साथ कंज्यूमर्स के इंटरेस्ट को बचाने के लिए, फ्रीडम ऑफ ट्रेड को इंश्योर करने के लिए कि जो जो भी पार्टिसिपेंट्स मार्केट्स में इंडिया में है वो फ्रीडम ऑफ ट्रेड कैरी कर सकें अपने हिसाब से। प्लस इसके साथ साथ इसमें क्या है कि आ, क्या बोलते हैं, ये कंपटीशन इश्यूज इश्यूज के ऊपर अपने ओपिनियंस वगैरह को देते हैं। ठीक है, कोई भी अथॉरिटी, कोई भी स्टेचुरी अथॉरिटी या फिर कोई भी लॉ वगैरह इनसे किसी भी तरह की कोई एडवाइस लेता है तो ये उस कंपटीशन पर्टिकुलर इशू पे अपनी एडवाइस भी देने के लिए स्वतंत्र रहते हैं।
फिर हम बात करेंगे अरब लीग की, तो रिसेंटली अरब लीग समिट जो है वो कंडक्ट की गई। यूनाइटेड नेशंस चीफ ने यहाँ पर बोला कि भाई गाजा का बाजा बनना बंद होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि गाजा का जो सीज फायर है और जो रीजनल यूनिटी है वो मेंटेन रहनी चाहिए। अब अरब लीग की बात करें, इनको लीग ऑफ अरब स्टेट्स के नाम से भी जाना जाता है। इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन आ जाती है जिसमें सारे के सारे अरब स्टेट्स आ जाते हैं मिडिल ईस्ट वाले एरियाज में, प्लस नॉर्थ अफ्रीका के एरिया में, ठीक है। इंडिया का मैप आपको किसी भी ऐसी जगह पर प्रॉपर नहीं मिलेगा, ठीक है। अब इसका जेनेसिस हुआ था 1945 में कायरो यानी कि इजिप्ट में। अलेक्जेंड्रिया प्रोटोकॉल 1944 में एक्सेप्ट किया गया था, एडॉप्ट किया गया था। उसके बाद हेडक्वार्टर अगेन कायरो इजिप्ट में ही है। इसका मैंडेट है कि मेंबर स्टेट्स के बीच में रिश्तों में मजबूती लाना, पॉलिसीज में कोऑर्डिनेशन करना, कोऑपरेशन करना, पॉलिटिकल, सिक्योरिटी, इकोनॉमिक और लीगल इश्यूज में। 22 मेंबर्स जो हैं स्टेट्स आ जाते हैं। इंडिया के पास जो है ऑब्जर्वर स्टेटस दे रखा। फिर बात करेंगे कोपरनिकस ई एम एस की, तो यूरोपियन यूनियन जो है ईयू ने अपना कोपरनिकस इमरजेंसी मैनेजमेंट सर्विसेज जो है इसको एक्टिवेट किया है ताकि ईरानियन प्रेसिडेंट को जो कैरी करके ले जा रहा था हेलीकॉप्टर बेल टू हेलीकॉप्टर, उसको क्या किया जाए, उसको लोकेट किया जा सके, ठीक है। तो इसको यूरोपियन कमीशन के द्वारा इंप्लीमेंट किया जा रहा है 2012 से कोपरनिकस प्रोग्राम के अंडर में। कोपरनिकस यूनाइट, सॉरी यूरोपियन यूनियन का अर्थ ऑब्जर्वेशन प्रोग्राम है, ठीक है, अर्थ ऑब्जर्वेशन प्रोग्राम ये कहलाता है। ये सारे एक्टर्स को सपोर्ट करता है जो कि मैनेजमेंट में जुड़े हुए रहते हैं। एक्टर्स मतलब कि जो नेचुरल या मैनमेड डिजास्टर के मैनेजमेंट में इन्वॉल्व रहते हैं, इनको जियो स्पेशियल इंफॉर्मेशन दी जाती है। इसके दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक तो इसमें रहता है ऑन डिमांड मैपिंग, ठीक है, इसमें रैपिड मैपिंग की जाती है, यानी कि इसमें जियो स्पेशियल इंफॉर्मेशन जो है आवर्स या फिर डेज के बीच में प्रोवाइड कराई जाती है जब भी सर्विस आपकी रिक्वेस्ट की जाती है। रिस्क और रिकवरी मैपिंग भी की जाती है। उसके बाद एक आता है अर्ली वार्निंग एंड मॉनिटरिंग, इसमें फ्लड्स, फॉरेस्ट फायर्स और ड्रॉट्स इनका एंटिसिपेट करके क्या किया जाता है, बताया जाता है कि भाई ये देखो यहाँ पर फ्लड आने वाला, ठीक है। अब उसके बाद आगे बात करेंगे travel and tourism development index 2024। तो travel and tourism development index TTDI 2024 को वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने लॉन्च कर दिया है। टीटीडीआई कुछ ऐसे सेट ऑफ फैक्टर्स ऑफ पॉलिसीज को मेजर करता है जो इनेबल करते हैं कि भाई सस्टेनेबल और रिजिलेंट डेवलपमेंट ट्रेवल और टूरिज्म का किस प्रकार से हो रहा है। ये सेकंड एडिशन आ जाता है भाई हमारे इस इंडेक्स का, जो कि travel and tourism competitiveness index यानी कि टीटीसीआई सीरीज से डेवलप किया गया है। टीटीसीआई आपकी फ्लैगशिप इंडेक्स है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का, जिसको 2007 से बनाया जा रहा है। इंडिया की रैंक 2024 में थर्टी नाइन्थ है, 2021 में इंडिया की रैंक 54 थी, यानी कि एक सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट यहाँ पर देखा जा सकता है।
फिर बात करेंगे नाइग्लेरिया फाउलर की। तो एक गर्ल जो केरल के मलापुरम से बिलोंग करती है, वो रिसेंटली उसकी डेथ हो गई due to the infection from Naegleria fowleri. ठीक है, ये एक अमीबा होता है, ये एक अमीबा होता है यानी कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है जो कि सॉइल वाटर, सॉरी सॉइल उसके साथ साथ वार्म फ्रेश वाटर, ठीक है, warm fresh water lakes, rivers और हॉट स्प्रिंग्स में पाया जाता है। ये अमीबा क्या करता है कि नोज और ब्रेन तक पहुंचता है, इसकी वजह से इन्फेक्शन हो सकता है। इस इन्फेक्शन को कहा जाता है प्राइमरी अमीबिक मेनिंगोसेफेलाइटिस, पीईएम। ठीक है, इसको जनरली ब्रेन ईटिंग अमीबा भी कहा जाता है क्योंकि ब्रेन को इन्फेक्ट करता है और ब्रेन टिश्यू को डिस्ट्रॉय करता है। ब्रेन इन्फेक्शन जो नाइजेरिया फाउलेरी से होते हैं रेयर होते हैं, लेकिन जब होते हैं तो फैटल होते हैं, यानी कि इसकी वजह से डेथ हो जाती है। फिर हम बात करेंगे बिपिन चंद्र पॉल जी की। 1858-1932 eminent freedom fighter nationalist Bipin Chandra Pal जो है उनको उनकी डेथ एनिवर्सरी पे याद किया गया। इनका जन्म सिलहट में हुआ, सिलहट अब बांग्लादेश में आ जाता है। ठीक है, ये आपके लाल बाल पाल के एक पार्ट थे जो तीन great extremist national freedom fighters थे जिनको लाल बाल पाल के नाम से जाना जाता है, उसमें पाल के नाम से बिपिन चंद्र पाल फेमस थे। ठीक है, स्वदेशी का कंसेप्ट उन्होंने फेमस किया, स्वराज का जो कंप्लीट इंडिपेंडेंस का कंसेप्ट है वो भी उन्होंने फेमस किया। इन्होंने एक थ्योरी दी जिसको कहा जाता है कंपोजिट पेट्रियटिज्म। ठीक है, बाल गंगाधर तिलक का जो हिंदू नेशनलिज्म था उसके अगेंस्ट में उन्होंने कंपोजिट पेट्रियटिज्म की थ्योरी दी। इनको छह महीने के लिए वंदे मातरम सेडिशन केस में जेल में डाला गया था। इन्होंने बंगाल वैष्णविज्म के ऊपर थ्योरी फिलोसफी भी लिखी है। कुछ और इंपॉर्टेंट पब्लिकेशंस में वंदे मातरम डेली न्यूज़पेपर आ जाता है, न्यू इंडिया आ जाता है जो उन्होंने लिखा है। न्यू इंडिया एक वीकली पब्लिकेशन जर्नल था और हिंदू रिव्यू आ जाता है जो कि एक मंथली पब्लिकेशन आ जाता है। ठीक है, फिर हम बात करेंगे Australia reports its first human avian flu infection case. तो एक बच्चा जो है वो इन्फेक्ट हुआ एच फाइव एन वन से। ये हमारा एक एवियन इन्फ्लुएंजा ए वायरस की कैटेगरी में आ जाता है। ये एक बहुत बड़ा कंसर्न है उस एरिया के लिए क्योंकि H five N one virus जो रहता है ये मेनली एक एनिमल वायरस है जो कि क्या करता है, एनिमल्स को ही अफेक्ट करता है। लेकिन इसके बारे में अगर हम बात करें, ठीक है, अगर हम एवियन इन्फ्लुएंजा के बारे में बात करें तो एवियन इन्फ्लुएंजा को कहा जाता है बर्ड फ्लू। ठीक है, यानी कि वो डिसीज जो कि avian influenza type A viruses की वजह से होती है। इन्फ्लुएंजा ए वायरसेस जो रहते हैं इनको सब टाइप में डिवाइड किया जाता है ऑन द बेसिस ऑफ दो प्रोटीन्स जो भाई इनके वायरस के सरफेस में मिलते हैं। एक तो हमारा आ जाता है एच ए यानी कि हीमाग्लूटिनिन, ठीक है, और दूसरा आ जाता है एन ए यानी कि नेरुआमिनिडेसे।
इसको अलग अलग सब टाइप्स में भी कैटेगराइज किया जाता है, H five N three, H five N eight वगैरह वगैरह। इसके साथ साथ सिविरिटी के बेसिस पे भी इसको दो टाइप में कैटेगराइज किया जाता है। एक तो आ जाता है लो पैथोजेनेसिटी और दूसरा आ जाता है हाई पैथोजेनेसिटी, मतलब एवियन इन्फ्लुएंजा के दो टाइप्स आ जाते हैं। अब एच फाइव एन वन की बात करें तो ये हाई की कैटेगरी में आता है, high category, high pathogenicity avian influenza की कैटेगरी में आता है। कैरियर और ट्रांसमिशन की बात करें तो जो हमारे माइग्रेटरी बर्ड्स होते हैं, ठीक है, वाइल्ड बर्ड्स, खासकर वाटर फाउल वाले, ठीक है, वो नेचुरल बेसिकली तरीके से एवियन इन्फ्लुएंजा को कैरी कर लेते हैं। फिर हम बात करेंगे three cities in India ranked in top fifty cities for startups world wide. तो एक कंपनी है भाई, इस कंपनी का नाम है पिच बुक, ठीक है। पिच बुक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है। रिसेंटली उन्होंने 2024 की global rankings best startup cities की रिलीज की है। मुंबई को जो है इन्होंने थर्टी सेकेंड प्लेस दी, मुंबई को थर्टी सेकेंड रैंक दी है। बेंगलुरु की बात की जाए तो इनको थर्टी फोर्थ, गुरुग्राम की बात की जाए तो फोर्टी एट, टॉप फिफ्टी स्टार्टअप्स में इनका ये रैंकिंग इन्होंने दी है। स्टार्टअप्स और इनके स्टेटस की बात की जाए तो स्टार्टअप का मतलब होता है एक ऐसी एंटिटी जो कि इनोवेशन, डेवलपमेंट या इम्प्रूवमेंट करती है प्रोडक्ट्स का या प्रोसेसेस का या सर्विसेज का, जिनका एक स्केलेबल यानी कि बहुत बड़ा बिजनेस मॉडल नहीं होता है, ठीक है। इनकी एज दस साल से कम होनी चाहिए, एनुअल टर्नओवर जो है वो सौ करोड़ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, सौ करोड़ से कम होना चाहिए। Department for promotion of industry and international trade यानी कि D P I I T, ministry of commerce और इंडस्ट्री के अंडर में जो आता है, ये किसी भी बिजनेस को स्टार्टअप के तौर पर रिकॉग्नाइज करते हैं। इंडिया के पास थर्ड लार्जेस्ट इकोसिस्टम वर्ल्ड में आ जाता है, एक सौ चौदह यूनिकॉर्न्स आ जाते हैं मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के हिसाब से। यूनिकॉर्न का मतलब होता है एक ऐसा स्टेट सींग वाला जानवर नहीं भाई, एक ऐसा स्टार्टअप बिजनेस जिसकी वैल्यू एक बिलियन डॉलर से ज्यादा पहुंच जाती। फिर हम बात करेंगे national green tribunals NGT's judgement on coastal regulation C R Z की। तो भाई नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की जो सदर्न ब्रांच है, ठीक है, उन्होंने चेन्नई शोरलाइन रीनरिशमेंट और रिवाइटलाइजेशन प्रोजेक्ट को रोकने के लिए डायरेक्शंस दिए हैं। इसके अंदर आपके साइकिल ट्रैक्स आ जाते हैं, ठीक है, साइकिल ट्रैक्स बनाए जा रहे हैं, प्लस फूड कोर्ट्स वगैरह जो है वो भी बनाए जा रहे हैं, ठीक है। ये बनाए जा रहे हैं आपके C R Z two zone में, जहां पर ऐसी एक्टिविटीज प्रोहिबिटेड रहती है, ठीक है। Constitute the developed land areas जो कि शोर लाइन यानी कि समुद्र के किनारे ही रहते हैं, एग्जिस्टिंग म्युनिसिपल म्यूनिसिपल लिमिट्स में रहते हैं या फिर बाकी existing legally designated urban areas में रहते हैं।
इस प्रोजेक्ट का एम था कि भाई ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन बीचेस के लिए हासिल किया जाए। ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन आपको पता है ये एक voluntary globally recognise eco tag होता है, ठीक है। ये एक इको टैग होता है जो कि इन्वायरमेंट फ्रेंडली और क्लीन बीचेस, मरीन और बोट एरियाज को दिया जाता है, ठीक है। इसको दिया जाता है फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंट एजुकेशन यानी कि एफ ई ई के द्वारा। एनजीटी ने अथॉरिटीज को डायरेक्शन दिए हैं कि भाई आप स्टेट कोस्टल जोन मैनेजमेंट से अप्रूवल लीजिए और मैनेजमेंट अथॉरिटी से आप किसी भी तरह का जो अप्रूवल है वो लीजिए। ऐसी कोई भी एक्टिविटीज बीचेस पे परफॉर्म करने के लिए। इसके साथ साथ आपको बीचेस की सफाई भी करनी है और वहां से इंक्रोचमेंट यानी कि अतिक्रमण हटाना। अब अगर हम कोस्टल रेगुलेशन जोन सीआरजेड की बात करें तो CRZ notification 1991 ministry of environment forest and climate के द्वारा चेंज के द्वारा आपका इशू किया गया था। ये आ जाता है इन्वायरमेंटल इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 में। इसमें बाद में बेसिकली इसको बाद में रिप्लेस किया गया सीआरजेड नोटिफिकेशन 2011 से, जिसको शैलेश नायक कमेटी ने रिव्यू किया था। उसके बाद सीआरजेड नोटिफिकेशन 2019 आ जाता है। सीआरजेड नोटिफिकेशन 2019 जो है ये चाहता है, यानी कि इसके अंदर मैंडेट है कि स्टेट्स को अपनी कोस्टल जोन मैनेजमेंट प्लान्स को अपडेट करना पड़ेगा, ठीक है। इसके साथ साथ इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म की बात करें तो national coastal zone management authority जो है वो आ जाती है हमारी यूनियन गवर्नमेंट के लेवल पे, और फिर उसके बाद में स्टेट या फिर union territory coastal zone management authorities S C Z M A जो है ये कोस्टल स्टेट या यूनियन टेरिटरी के लिए होती है, और डिस्ट्रिक्ट लेवल कमिटीज हर डिस्ट्रिक्ट में बनाई जाती है जहां पर कोस्टल एरियाज पाए जाते हैं। अब आगे बात करेंगे Spain becomes 99th member of International Solar Alliance ISA। ये एक treaty based inter governmental organisation है जो कि action oriented member driven collaborative platform है जिसके द्वारा सोलर एनर्जी टेक्नोलॉजीज की यूज को बढ़ाया जा सके। जॉइंटली इसको लॉन्च किया गया था इंडिया और फ्रांस के द्वारा 2015 में, ठीक है। सीओपी 21 के साइडलाइंस में इसको आपका एस्टेब्लिश किया गया था। United Nations Framework Convention on Climate Change UNFCCC जो पेरिस में कंडक्ट किया गया। ऑफिशियली 2017 में एस्टेब्लिश किया गया इसको with the entry into force of the ISA framework agreement. Amendment किए गए भाई आपके फ्रेमवर्क एग्रीमेंट में 2020 में, और सारे जो मेंबर स्टेट्स यूनाइटेड नेशंस के थे वो अब आईएसए को ज्वाइन कर सकते हैं। की स्ट्रेटेजी की बात की जाए तो इनका एक स्ट्रेटेजी आ जाती है टुवर्ड्स थाउजेंड स्ट्रेटेजी, ठीक है। इसके अंदर आईएसए का एम है कि तकरीबन वन थाउजेंड बिलियन डॉलर्स को मोबिलाइज किया जा सके to invest in solar energy solutions by 2030, ठीक है, 1000 मिलियन पीपल तक इस एनर्जी की एक्सेस पहुंचाई जा सके और 1000 गीगावाट सोलर एनर्जी कैपेसिटी डेवलप की जा सके। ऑब्जर्वर स्टेटस भाई यहाँ पर आ जाता है यूनाइटेड नेशन का, ठीक है। 2021 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली को ऑब्जर्वर स्टेटस दिया गया। इसका हेडक्वार्टर आता है इन गुरुग्राम, इंडिया। आगे बात करेंगे Reserve Bank of India, RBI approve surplus transfer of rupees 2.11 lakh crore to government for financial year 2024। तो ये जो ट्रांसफर है ये 140% आपका हाई है पिछले अगले मतलब लास्ट ईयर से। ये रिवाइज्ड इकोनॉमिक कैपिटल फ्रेमवर्क यानी कि ECF के ऊपर बेस्ड है। आरबीआई ने इसके साथ साथ ये भी डिसाइड किया है कि वो कंटिजेंसी रिस्क बफर जो है वो 6.5% तक बढ़ा देंगे फॉर फाइनेंशियल ईयर 2023-2024। ये 6 से आपका डायरेक्ट 6.5% बढ़ा दिया है। अब अगर हम बात करेंगे सरप्लस ट्रांसफर की, है ना, सरप्लस ट्रांसफर, और अगर हम ईसीएफ की बात करें तो क्योंकि आरबीआई भाई हमारे गवर्नमेंट फाइनेंसिस के आप मैनेजर हैं, तो हर साल आरबीआई क्या करता है, एक डिविडेंड गवर्नमेंट को देता है ताकि गवर्नमेंट के जो फाइनेंसेस हैं उनको हेल्प किया जा सके, है ना, सरप्लस प्रॉफिट से। तो सेक्शन 47 आरबीआई एक्ट 1934 का ये मैंडेट करता है कि कोई भी प्रॉफिट जो कि आरबीआई ने सेंटर को आ, क्या बोलते हैं के साथ जो भी ऑपरेशंस अंडरटुक किए हैं वो आरबीआई ने चलिए आगे बात करेंगे। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने सरप्लस ट्रांसफर रुपीस 2.11 लाख करोड़ का गवर्नमेंट के लिए अप्रूव किया है फॉर द फाइनेंशियल ईयर 2024। ये जो ट्रांसफर है ये 140% ज्यादा है पिछले लास्ट ईयर से, और ये बेस्ड है भाई हमारा रिवाइज्ड इकोनॉमिक कैपिटल फ्रेमवर्क यानी कि ECF पे, ठीक है। इसके साथ साथ कंटिजेंसी रिस्क बफर जो है वो भी आरबीआई ने 6% से 6.5% अप्रूव किया है फाइनेंशियल ईयर 2023 से लेके 24 के लिए। अब अगर हम ECF और सरप्लस ट्रांसफर की बात करें तो क्या होता है, क्योंकि आरबीआई भाई गवर्नमेंट फाइनेंस का मैनेजर है, तो हर साल आरबीआई क्या करता है, आरबीआई एक डिविडेंड देता है किसको, गवर्नमेंट को देता है भाई, इंडियन गवर्नमेंट को आरबीआई एक डिविडेंड पे करता है ताकि गवर्नमेंट की फाइनेंसेस में हेल्प की जा सके। जो भी उसके सरप्लस प्रॉफिट से पैसा मिलता है उसका एक डिविडेंड वो गवर्नमेंट को देता है। ऐसा सेक्शन 47 ऑफ द आरबीआई एक्ट 1934 में मैंडेट दे रखा है कि कोई भी प्रॉफिट जो आरबीआई ने कमाया है वो उसको अपने ऑपरेशन से वो सेंटर को देना है, ठीक है। तो ईसीएफ जो है इसमें एक ऐसी मेथोडोलॉजी की बात कही गई है कि एक अप्रोप्रिएट लेवल जो है आपका रिस्क प्रोविजंस का और प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूशन का वो सेक्शन 47 ऑफ द आरबीआई एक्ट 1934 के अंडर में दिया जाना है। आरबीआई एक कमेटी बनाती है, बेसिकली आरबीआई ने कमेटी बनाई थी बिमल जालान जो आरबीआई के गवर्नर थे उनके अंडर में, ठीक है, कि भाई 2015 से लेके 2016 का जो ईसीएफ है वो 2018 में रिव्यू किया गया। इसके साथ साथ आरबीआई क्या करती है, एक सीआरबी जो है उसका जो रेंज है वो भी तकरीबन 6.5% के आसपास उन्होंने रखा हुआ है आरबीआई की बैलेंस शीट के हिसाब से, ठीक है। किस तरीके से आरबीआई भी प्रॉफिट कमाती है, तो ओपन मार्केट ऑपरेशन से कमाती है, जिसमें सेंट्रल बैंक क्या करता है, किसी भी तरह के बॉन्ड्स को खरीदता है या बेचता है। इंटरेस्ट जो उसको बैंक वगैरह से मिलता है, जो ब्याज की दरें मिलती है वो, ठीक है। रिटर्न्स जो उसको फॉरेन करेंसी एसेट से मिलते हैं, जो बैंक्स को बहुत शॉर्ट टेन्योर्स के लिए लेंडिंग करता है उसके बेसिस पे जो पैसा मिलता है, ठीक है। सीआरबी यानी कि कंटिजेंसी रिस्क बफर की बात करें तो एक ऐसा फंड होता है जिसको अनफोर्सीन कंटिजेंसीज के लिए रखा जाता है, लाइक सिक्योरिटीज की वैल्यूज पे जब डिप्रिसिएशन हो जाता है, मॉनेटरी रेट पॉलिसीज में रिस्क आते हैं तब के लिए। फिर बात करेंगे BIMSTEC acquires legal personality after charter comes into force. तो Bay of Bengal initiative for multi sector technical and economic cooperation जो है इसका चार्टर साइन किया गया था और इसको एडॉप्ट किया गया था फिफ्थ समिट जो थी इनकी ग्रुपिंग की श्रीलंका में इन 2022, ठीक है। तो चार्टर को नेपाल ने भी इंडोर्स कर दिया है, तो अब सारे के सारे जो मेंबर स्टेट्स हैं उन्होंने इसका रेटिफिकेशन कंप्लीट कर दिया है, या फिर जो फाउंडेशनल डॉक्यूमेंट होता है उसका, और ये चार्टर आपका फोर्स में आ चुका है मई 2024 से। बिम्स्टेक चार्टर की बात करें तो बिम्स्टेक चार्टर जो है इनका है, ये एक फाउंडेशनल डॉक्यूमेंट आ जाता है, ठीक है। ये फाउंडेशनल डॉक्यूमेंट आ जाता है जिसमें गोल्स, प्रिंसिपल, स्ट्रक्चर बिम्स्टेक के बताए गए हैं, ठीक है। ये चार्टर लीगल पर्सनैलिटी देता है इस पूरी ग्रुपिंग पे, यानी कि एक लीगल स्टेटस देता है, और एक्सटर्नल पार्टनरशिप्स और ऑब्जर्वर्स और न्यू मेंबर्स के एडमिशन को लेके भी इनको पावर्स देता है। बिम्स्टेक को उन्नीस सौ सत्तावन में इस्टेब्लिश किया गया था बैंकॉक डिक्लेरेशन को साइन करने के बाद। इसके मेंबर्स की बात की जाए तो इसके मेंबर्स में बांग्लादेश आ जाता है, इंडिया आ जाता है, श्रीलंका आ जाता है, थाईलैंड आ जाता है, म्यांमार के साथ साथ नेपाल एंड भूटान। इसका, इसका जो सेक्रेटेरिएट है वो आपका ढाका यानी कि बांग्लादेश में आ जाता है, ठीक है।
फिर आगे बात करेंगे इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर आईडीएस की। तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और इंडस्ट्री जो है उन्होंने सर्टेन आइटम शेयर किए हैं मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के साथ, ताकि इनके जो कंसर्न्स जो इश्यूज हैं इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर को उनको एड्रेस किया जा सके। ठीक है, यानी कि एक ऐसी सिचुएशन होती है जहां पर हमारी जो इंपोर्ट ड्यूटीज होती हैं, ठीक है, इनपुट गुड्स पे वो आपकी हाई होती है then on the finish goods. दूसरे शब्दों में कहा जाए तो जीएसटी रेट जो पेड होती है आपकी परचेजेस पे वो ज्यादा होती है then the GST rate payable on sales. ठीक है, आईडीएस का इंपैक्ट क्या पड़ता है, तो ये भाई हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्री को इफेक्ट करती है। मैन्युफैक्चरर्स को ज्यादा प्राइस पे करनी पड़ती है रॉ मटेरियल्स के लिए फिनिश्ड प्रोडक्ट्स के कंपैरिजन में। एक्सपेंसिव इनपुट्स की वजह से उनके प्रोडक्ट्स हो जाते हैं कॉस्टली और वो एक्सपोर्ट मार्केट में कंपीट नहीं कर सकते। ठीक है, और टैक्स पेयर्स जो कि आईडीएस फेस करते हैं उनको हमेशा इनपुट टैक्स क्रेडिट जो है वो अपने जीएसटी इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में शामिल करना पड़ेगा। ठीक, एक आपका वर्किंग कैपिटल क्रिएट कर दिया जाता है, वर्किंग कैपिटल इश्यूज क्रिएट कर दिए जाते हैं टैक्स पेयर्स के लिए, क्योंकि उनके जो रिसोर्सेज होते हैं वो इनपुट टैक्स क्रेडिट के फॉर्म में ब्लॉक्ड रहते हैं हाई इनपुट टैक्स की वजह से। इसके साथ साथ आईटीएस कुछ रिफंड रिलेटेड इश्यूज भी जीएसटी रिजाइम में क्रिएट करता है। ठीक है, जैसे कि भाई ये हमारा मैन्युफैक्चरर है, ठीक है, अब मैन्युफैक्चरर ने क्या किया भाई, इसको सप्लाई जो आपकी फिनिश्ड प्रोडक्ट या ट्रैक्टर वगैरह की है वो बंदा कर रहा है, कस्टमर को कर रहा है, तो बारह परसेंट टैक्स लग रहा है। ठीक है, वही ये मैन्युफैक्चरर क्या करना चाहता है भाई, इसको व्हीकल बॉडी मिली है यानी कि रॉ मटेरियल मिला है, उसको ये फिनिश करना चाह रहा है, तो उसको वेंडर तक पहुंचाना में इसको ट्वेंटी एट परसेंट जो है वो लग जाएगा। फिर हम हिमालयन आइबेक्स की बात करते हैं तो wild life authorities in Himachal Pradesh उन्होंने एक सर्वे करना स्टार्ट किया है ताकि हिमालयन आइबेक्स के साथ साथ ब्लू शीप जो है इनकी काउंटिंग की जा सके, इनका एस्टिमेशन या पॉपुलेशन के बारे में पता लगाया जा सके। ये गोट होती है जिसके हॉर्न ऐसे कर्व्ड होते हैं, इसको स्वीपिंग हॉर्न्स कहा जाता है। इस तरह के इसके सींग होते हैं। इसका जो हैबिटेट है वो ट्री लाइन से ऊपर पाया जाता है। ठीक है, तकरीबन पाँच हजार पाँच सौ पाँच सौ मीटर के आसपास। ये अल्पाइन पास्चर में ग्रेज करती है, लेकिन इसके साथ साथ रॉकी प्रेसिपिटियस टेरेन यानी कि पहाड़ों में बहुत ज़्यादा पाई जाती है, ओकेशनली फॉरेस्ट में भी पाई जाएगी। इसका डिस्ट्रीब्यूशन पाकिस्तान, चाइना, इंडिया के आसपास, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर के फॉरेस्ट में मिलेगा, माउंटेन्स में मिलेगा और अफगानिस्तान वगैरह में। इसको शेड्यूल वन में डाला गया है of wild life protection act 1972। Blue sheep की बात करें तो इसको भराल नाम से भी जाना जाता है। इसका जो हैबिटेट है वो ओपन ग्रासी स्लोप्स में पाया जाता है, हाई माउंटेन्स में, ढाई हजार मीटर से लेके पाँच हजार पाँच सौ मीटर की रेंज में। इसका डिस्ट्रीब्यूशन भी भूटान, चाइना, इंडिया, म्यांमार, नेपाल और पाकिस्तान में पाया जाता है। इसको लीस्ट कंसर्न की कैटेगरी में डाला हुआ है ऑफ आईयूसीएन और शेड्यूल वन ऑफ डब्ल्यूपीए 1972।
फिर बात करेंगे जियोपॉलिटिकल रिसेशन की, तो पॉलिटिकल साइंटिस्ट इयान ब्रेमर, उन्होंने जियोपॉलिटिकल रिसेशन को डिफाइन किया है एक ऐसी सिचुएशन से जहां पर एस्टेब्लिश्ड ग्लोबल पावर फ्रेमवर्क जो है वो टूट रहे हैं, क्रम्बल कर रहे हैं, ठीक है। उनके हिसाब से इकोनॉमिक रिसेशन की तरह जियोपॉलिटिक्स जो है उसमें भी बूम और बस्ट साइकिल्स जो हैं वो आती हैं। जियोपॉलिटिकल रिसेशन में ये जो क्राइसिस होता है इसको रिस्पॉन्ड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग हो जाता है, क्योंकि पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस जो हैं उनका रेजिलेंस यानी कि उनकी पावर कम होती जाती है। तो करंट जियोपॉलिटिकल रिसेशंस के रीजंस क्या हैं? तो सबसे पहली बात तो आ जाता है कि long term rise of China, China के साथ साथ ब्रांड लाइन के हिसाब से, है ना, ब्रांड लाइन के हिसाब से आपका ग्लोबल नॉर्थ और ग्लोबल साउथ है ना, तो ग्लोबल साउथ का जो राइज है जिसमें इंडिया इंक्लूडेड है वो बढ़ रहा है। इसके साथ साथ यूरोपियन और जापानीज इकोनॉमिक पावर कम हो रही है और यूएस और चाइना के बीच में ट्रेड को लेके बहुत ज्यादा टेंशन चल रहे हैं। फिर बात करेंगे शैलो एक्विफायर मैनेजमेंट SAM की, तो SAM पायलट मॉडल जो है रिसेंटली तेलंगाना में लॉन्च किया गया। एक sustainable urban water management technique है। इसमें क्या किया जाता है, शैलो वाटर बोरवेल्स जो रहते हैं उनको ड्रिल किया जाता है, ठीक है। शैलो वाटर बोरवेल्स होते हैं उनको आपका ड्रिल किया जाता है, पानी उनसे निकाला जाता है, जो नीचे की लेयर्स होती हैं उनको रिचार्ज किया जाता है, ठीक है। उनको क्या किया जाता है, रिचार्ज किया जाता है रेनफॉल के दौरान, जिससे क्या होता है कि वाटर टेबल्स आपके धीरे धीरे करके बढ़ने लगते हैं। ये Atal mission for rejuvenation and urban transformation यानी कि अमृत का एक पार्ट आ जाता है, जो कि ministry of housing and urban affairs की महुआ की स्कीम है। National aquifer mapping and management programme यानी कि NAQUIM, इसका एम आ जाता है टू कैरेक्टराइज एक्विफायर्स और ग्राउंड वाटर मैनेजमेंट के लिए प्लान्स को डेवलप करें। फिर आगे बात करेंगे एनिमल डिप्लोमेसी की, तो डिप्लोमेसी की तो मलेशिया क्या करना चाहता है, अपनी एनवायरमेंटल इमेज को सुधारना चाह रहा है ओरांगुटान डिप्लोमेसी कंडक्ट करने के साथ, यानी कि एक तरह की एनिमल डिप्लोमेसी है। एनिमल डिप्लोमेसी का मतलब होता है एनिमल्स को किसी दूसरे देश को देना या फिर उधार पर देना, ठीक है, फ्रेंडशिप के साइन के तौर पे या गुडविल के तौर पे। तो ये जो क्रिएचर्स होते हैं इनकी होती है कल्चरल सिग्निफिकेंस, ठीक है, इनकी कल्चरल सिग्निफिकेंस होती है। ये किसी पर्टिकुलर कंट्री के इंडिजीनियस होते हैं, नेटिव होते हैं, जो इनको गिफ्ट करती है। इनको एलिमेंट ऑफ सॉफ्ट पावर के तौर पे कंसिडर किया जाता है। जैसे कि चा-, चाइना क्या करता है, पांडास जो रहते हैं उनको उधार पे देता है। ऑस्ट्रेलिया क्या करता है, कोयला जो है, कोयला जिसको कहा जाता है उसको देता है, ठीक है। एथिकल कंसर्न्स भी आ जाते हैं कि भाई एनिमल्स को आप एक ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट कर रहे हैं नेशंस के इंटरेस्ट को फुलफिल करने के लिए। फिर हम बात करेंगे विंड शेयर की, तो रिसेंटली एक प्लेन जो है वो सिंगापुर एयरलाइंस का उसने सीवियर मिड एयर टर्बुलेंस, जो एशियन एयर का एक मोशन होता है, वो एक्सपीरियंस किया, जिसको विंड शेयर कहा जाता है। ठीक है, एक प्राइमरी एलिमेंट जो आ जाता है टर्बुलेंस का, इसको आ, क्या बोलते हैं, क्लियर एयर टर्बुलेंस कहा जाता है, और ये विंड शेयर की वजह से होता है। अब विंड शेयर की बात करें तो विंड शेयर का मतलब होता है कि विंड की स्पीड में एकदम से क्या होना, चेंज आना, विंड विंड की डायरेक्शन में या दोनों एक साथ होना कुछ डिस्टेंस के लिए। ये हॉरिजॉन्टली भी हो सकता है, ये वर्टिकली भी हो सकता है, और ये हाई और लो एल्टीट्यूड दोनों पे आ सकता है। यूजुअली वेदर फिनोमिनास के साथ एसोसिएटेड रहता है, लाइक भाई जेट स्ट्रीम्स आ जाते हैं उनके साथ एसोसिएटेड रहता है, माउंटेन वेव्स या टेम्परेचर इन्वर्जन लेयर्स होती हैं, थंडरस्टॉर्म्स वगैरह होती हैं, उनके साथ में ये एसोसिएटेड रहता है। फिर हम बात करेंगे जगन्नाथ टेम्पल की। इसकी लोकेशन है पुरी, पुरी उड़ीसा में। ये भगवान विष्णु के लिए डेडिकेटेड है, ठीक है। इसके साथ साथ उनके भाई जो मतलब भगवान विष्णु के जो अवतार हैं भगवान श्री कृष्ण, उनके लिए डेडिकेटेड है। इसके साथ साथ उनके भाई जो हैं बलभद्र, जिनको कहा जाता है, बलराम कहा जाता है, वो आ जाते हैं, और उनकी बहन आ जाती है देवी सुभद्रा, ठीक है। इसको बना बनवाया गया था अनंत वर्मन शोडगंग देव ने 1112 से लेके 1148 एडी तक उनका शासन रहा था, और इसको कंप्लीट करवाया था अनंग अभिमन्यु देव ने, ठीक है। फेस्टिवल यहाँ पर जो मनाए जाते हैं उसमें देवा स्नान आ जाता है, पूर्णिमा आ जाती है, जो पुरी की रथ यात्रा है वो भी बहुत ज़्यादा फेमस है। कलिंग स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर की ये पार्ट आ जाती है, ये नागर स्कूल ऑफ टेम्प जो टेम्पल आर्किटेक्चर है उसका ही एक सब टाइप आ जाता है, लोकल स्टाइल आ जाती है। ये एक रेस्ड प्लेटफॉर्म पे बनाया गया है। टेम्पल की किसी भी प्रकार की शेडो जो है वो ग्राउंड पे दिन के किसी भी समय पर नहीं पड़ती है। जो होली ट्रिनिटी की जो मूर्तियां हैं इनको बनाया जाता है लकड़ी से, रादर देन स्टोन और मेटल आइडिया। फिर हम बात करेंगे किर्गिस्तान की, जिसकी कैपिटल है बिश्केक। तो वायलेंस किर्गिस्तान में हो रहा है, मॉब्स जो है हाउसिंग स्टूडेंट्स की जो हॉस्टल्स उनको टारगेट कर रही हैं, जो जनरली इंडिया, बांग्लादेश और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो पाकिस्तान को बिलोंग कर रहे हैं, ठीक है। कुछ इनके कुछ कांड हुए थे वहाँ पे, उसकी वजह से इनको टारगेट किया जा रहा था, तो बीच में भाई जो आपके इंडिया और बांग्लादेश के जो स्टूडेंट्स हैं वो भी लपेटे में आ गए, ठीक है। ये कंट्री हमारी लोकेटेड है कहाँ पर, सेंट्रल एशिया में। इसकी बाउंड्रीज की बात करें तो भाई ऊपर आ जाता है कजाकिस्तान नॉर्थ वेस्ट और नॉर्थ में, चाइना आ जाता है ईस्ट और साउथ में, तजाकिस्तान आ जाता है इसके साउथ में, और उज्बेकिस्तान आ जाता है इसके वेस्ट। लैंडलॉक्ड कंट्री है, सी की एक्सेस नहीं है। इनकी हाईएस्ट पीक में आ जाती है विक्ट्री पीक, इसको कोबेडी पीक भी कहा जाता है। मेजर रिवर्स में आ जाती हैं सायर दरिया, इसके साथ साथ नारायण और शू रिवर, ठीक है। लेक की बात करें तो भाई यहाँ पर लेक आ जाता है ओजेरो, आइसक, कोल, ठीक। और उसके साथ साथ में ये जो इनका लेक है ये सेकंड लार्जेस्ट सलाइन लेक आ जाता है after Caspian Sea. Natural resources में गोल्ड, कोल, ऑयल और नेचुरल गैस यहाँ पर पाए जाते हैं। फिर बात करेंगे Tamil Nadu Nagapattinam oil spill, NGT imposes rupees five T. तो ग्रीन ट्रिब्यूनल जो है उन्होंने चेन्नई पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड यानी कि सीपीसीएल को कहा है कि भाई पांच करोड़ रुपए आपको नो फॉल्ट लायबिलिटी के तौर पे देने हैं, ठीक है, क्योंकि नागापट्टिनम कोस्ट में मार्च 2023 में जो तेल आपकी वजह से फैला था। नो फॉल्ट लायबिलिटी या फिर स्ट्रिक्ट लायबिलिटी जो रहती है ये एक ऐसी डॉक्ट्रीन रहती है जो कि आपकी इन्वोक की गई थी कि पाइपलाइन लीक अगर किसी एक्सटर्नल फोर्स की वजह से होता है, किसी नेग्लिजेंस या एरर की वजह से नहीं होता, ठीक है। तो ऑयल स्पिल तो आप सभी जानते हैं एक पॉल्यूशन होता है जिसमें लिक्विड पेट्रोलियम हाइड्रोकार्बन को एनवायरनमेंट में किसी प्रकार से वो फैल जाती है, खासकर मेरीन एरियाज में ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से। ये जनरली एक्सीडेंट्स की वजह से होती है, जो टैंकर्स वगैरह मूव कर रहे हैं, बार्जेस हैं, पाइपलाइंस हैं, रिफाइनरीज वगैरह हैं, इनमें एक्सीडेंट की वजह से ऐसी सिचुएशन अगर होती है। कुछ टेक्नोलॉजीज भी डेवलप की गई हैं ऑयल स्पिल्स को टैकल करने के लिए, जैसे बायोलॉजिकल की बात की जाए तो आ जाती है ऑयल जैपर। ऑयल जैपर में कुछ बैक्टीरियाज होते हैं जो ऑयल पे फीड करते हैं। इसमें ऑयलियोवोरस एस आ जाता है, सॉरी एक आ जाता है ऑयलियोवोरस एस, ठीक है। ये भी ऑयल जैपर के जैसा ही रहता है, लेकिन ये ऑयल के लिए ज़्यादा एफिशिएंट रहता है, हाई सल्फर कंटेंट होता है। फ्लोटिंग बूम्स आपके डेवलप किए जाते हैं, फ्लोटिंग बैरियर्स होते हैं ताकि मेरीन स्पिल को रोका जा सके, और आपके अलग अलग तरह के सॉर्बेंट्स भी यूज किए जाते हैं, लाइक स्ट्रॉ हो गया, वॉल्केनिक ऐश वगैरह हो गई, जो कि इस ऑयल को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे first global mangrove assessment for the International Union for Conservation of Nature red list of ecosystem. तो पहली बार एक इकोसिस्टम ग्रुप जो है उसको असेस किया, उसने असेस किया है, ठीक है, सॉरी उसको असेस किया गया है using the IUCN red list of ecosystem RL, ठीक है। आईयूसीएन की जो red list of ecosystem RLE है ये ग्लोबल स्टैंडर्ड है जिसके द्वारा इकोसिस्टम्स की हेल्थ को मेजर किया जाता है, उनके थ्रेट लेवल को असेस किया जाता है और मोस्ट इफेक्टिव मैनेजमेंट पाथवेज को आइडेंटिफाई किया जाता है। क्या की असेसमेंट फाइंडिंग्स पाए गए हैं इस असेसमेंट के, तो इसमें पाया गया कि 50% जो मैंग्रोव इकोसिस्टम है वो कोलैप्स के रिस्क पर पाए जा रहे हैं, जिसमें से 20% जो है आपके वो हाई रिस्क की कैटेगरी में आ रहे हैं। इनको इंडेंजर्ड या फिर क्रिटिकली इंडेंजर्ड की कैटेगरी में रखा है। तो मैंग्रोव्स को थ्रेट्स क्या है? Climate change, deforestation, development, pollution, dam construction, climate change वगैरह वगैरह, ठीक है। क्लाइमेट चेंज तकरीबन 33% मैंग्रोव्स को अफेक्ट करना कर रहे हैं, जो भी पूरा मैंग्रोव इकोसिस्टम है। सी लेवल की राइज की वजह से 25% जो मैंग्रोव एरियाज हैं वो पिच-, अगले 50 सालों में डूब जाएंगे।
2050 तक सिग्निफिकेंट चेंजेस अगर नहीं हुए तो क्लाइमेट चेंज और सी लेवल जो है वो तकरीबन 1.8 बिलियन टन जो कार्बन स्टोर है, है ना, इन सारे मैंग्रोव्स में, वो तकरीबन बाहर रिलीज होगी। प्लस 2.1 मिलियन लाइफ जो है वो कोस्टल फ्लडिंग का भी शिकार हो सकती है। इंडियन मैंग्रोव्स की बात करें तो भाई हमारे Andaman and Bay of Bengal के जो मैंग्रोव्स आ जाते हैं ये लीस्ट कंसर्न की श्रेणी में आते हैं। साउथ इंडिया के जो हमारे मैंग्रोव्स आते हैं इनको क्रिटिकली इंडेंजर्ड की श्रेणी में रखा है और वेस्ट इंडिया के जो आते हैं इनको वनरेबल की श्रेणी में रखा गया है। ये स्ट्रक्चर है आईयूसीएन रेड लिस्ट का, ये नीचे से लेके ऊपर तक आप देख सकते हो। फिर हम आगे बात करेंगे 12 countries and European Space Agency ESA signed the zero debris charter ZGC। ZGDC जो है इसको 11 ESA या फिर EU स्पेस जो काउंसिल की मीटिंग थी उसके दौरान साइन किया गया, जिसको पहली बार इस्टेब्लिश किया गया था 2004 में under the framework agreement between ESA and European Union. ये एक वर्ल्ड लीडिंग एफर्ट है जिसके द्वारा स्पेस को 2030 तक इनको डेब्रिस न्यूट्रल करना है, यानी कि वहाँ से सारा कचरा इकट्ठा कर लेना है। ठीक है, इसके अंदर हाई लेवल गाइडिंग प्रिंसिपल्स और एम्बिशियस जॉइंटली डिफाइंड टारगेट्स आ जाते हैं जिसके द्वारा जीरो डेब्रिस गोल को अचीव करना है। सिग्नेटरी कंट्रीज में Austria, Belgium, Cyprus, Estonia, Germany, Lithuania, Poland, Portugal, Romania, Slovakia, Sweden और यूनाइटेड किंगडम आ जाते हैं। अब अगर हम स्पेस डेब्रिस की बात करें कि भाई स्पेस डेब्रिस में क्या-क्या चीज़ें आ जाती हैं, तो सारा non functional man made object जो अर्थ ऑर्बिट में पाए जा रहे हैं या फिर अर्थ के एटमॉस्फेयर में री एंटर कर रहे हैं, इसके अंदर decommission satellite, spent rocket bodies, fragment जो स्पेसक्राफ्ट ब्रेकअप्स या कोलाइजन्स की वजह से जनरेट हो रहे हैं, या एंटी सैटेलाइट वेपन्स के जो डेब्रिस हैं वो सब पाए जाते हैं। करंटली 1 मिलियन पीसेस से ज़्यादा स्पेस डेब्रिस जो है आपका वो आपका, आ, क्या वो अर्थ के ऑर्बिट में पाया जा रहा है। नेक्स्ट बात करेंगे first light for square kilometre array S K prototype telescope. तो S के ए एम पी आई ये एक प्रोटोटाइप टेलीस्कोप है एस के ए ऑब्जर्वेटरी का, स्काउ ऑब्जर्वेटरी का, जिसको साउथ अफ्रीका में बनाया गया है। Achieved first light demonstrating its potential. ठीक है, फर्स्ट लाइट क्या है भाई आपका? फर्स्ट लाइट एक एस्ट्रोनॉमिकल इंस्ट्रूमेंट है, आपका फर्स्ट यूज है जिसकी वजह से कोई एक आपकी इमेज जो है वो जनरेट होती है, यानी कि पहला सक्सेसफुल टेस्ट इसका होता है। अब अगर हम स्काउट की बात करते हैं, square kilometre array observatory inter governmental organisation है जिसके आ, पास बहुत सारे मेंबर स्टेट्स हैं, पार्टनर्स हैं, पाँचों कॉन्टिनेंट्स है और इसका हेडक्वार्टर जो है वो है यूनाइटेड किंगडम में। नौ मेंबर कंट्रीज आ जाते हैं, Australia, China, Italy, Netherland, Portugal, South Africa, Spain, Switzerland and UK. Prospective members यानी कि प्रोसेस में है वो आ जाते हैं Canada, France, Germany, India, Japan, South Korea and Sweden. इसका सीधा सा एम है कि भाई हमें कटिंग एज रेडियो टेलीस्कोप जो है वो बनाने हैं और इसके दो टेलीस्कोप जो करंटली अंडर कंस्ट्रक्शन है ऑस्ट्रेलिया के मर्केसन शायर में और साउथ अफ्रीका के कारू में।
ये दो डिफरेंट फ्रीक्वेंसी रेंजेस को कवर करेंगे, ठीक है, और ये रेडियो क्वाइट जोन्स में लोकेटेड है जहां पर रेडियो इंटरफेरेंस बहुत कम पाया जाता है, जिससे ग्राउंड का इंटरफेरेंस इनको नहीं मिलेगा। दोनों एच के टेलीस्कोप जो है इनको single enormous white virtual telescope interferometry के तौर पे डेवलप किया जा रहा है, ठीक है। आप सॉरी इंटरफेरोमेट्री के तौर पे इनको डेवलप किया जा रहा है। इंटरफेरोमेट्री जो रहती है ये बहुत छोटे छोटे स्मॉलर एंटीनास को यूज करते हैं जो कि एक साथ कनेक्टेड रहते हैं ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क्स, ठीक है। फिर आगे बात करेंगे रेडिएशन प्रोसेसिंग की। तो गवर्नमेंट जो है वो रेडिएशन प्रोसेस प्लान कर रही है ऑनियंस का, ताकि इनकी शॉर्टेजेस जो है वो रोकी जा सके। इसके अंदर हमारे कंट्रोल्ड एप्लीकेशंस इनकॉर्पोरेट किए जाएंगे आयोनाइजिंग रेडिएशंस के, लाइक गामा रेज हो गई, एसिलेटेड इलेक्ट्रॉन्स और एक्स रेज वगैरह हो गई। इसके द्वारा क्या होता है कि भाई आपकी जो इनको पकाने की जो प्रोसेस होता है उसको थोड़ा डिले किया जाता है, इनकी शेल्फ लाइफ जो है वो बढ़ाई जाती है ताकि इनको जल्दी से खराब होने से बचाया जा सके, ठीक है। लेकिन इसके अंदर जो माइक्रोबियल टॉक्सिन्स होते हैं, पैथोजन वायरस होते हैं, उसको नहीं रोका जा सकता। आ, मतलब इस प्रोसेस के बाद इनके अंदर केमिकल चेंजेस बहुत कम पाए जाते हैं, न्यूट्रिशनल वैल्यू जो रहती है वो बहुत कम अफेक्ट इसकी होती है as compare to other processing method. फिर हम बात करेंगे हीट इंडेक्स की। तो रिसेंटली हीट इंडेक्स जो है वो 50 डिग्री सेल्सियस दिल्ली में पहुंच गए, ठीक है। इसको लॉन्च किया गया है इंडियन मीटरोलॉजिकल डिपार्टमेंट के द्वारा on an experimental basis. H I को हम एपेरेंट टेम्परेचर के तौर पे भी जानते हैं, एपेरेंट टेम्परेचर के तौर पे भी इसको बुलाया जाता है, मतलब टेम्परेचर कितना फील हो रहा है ह्यूमन बॉडी को, है ना, जब रिलेटिव ह्यूमिडिटी आपकी एयर टेम्परेचर के साथ कंबाइंड हो जाती है, यानी कि ये ह्यूमिडिटी के इम्पैक्ट को बताती है हाई टेम्परेचर्स पे, और इसको ह्यूमन डिस्कम्फर्ट के लेवल पे मेजर किया जाता है। कलर कोड्स यूज किए जाते हैं, ग्रीन आपका यूज किया जाता है 35 डिग्री सेल्सियस से कम के लिए, येलो आपका यूज किया जाता है 35, 36 से लेकर 45 के बीच में, ऑरेंज आपका यूज किया जाता है 46 से 55 के बीच में, और रेड यूज किया जाता है 55 से ऊपर के लिए। सबसे लास्ट में बात करेंगे एक प्रोमिनेंट पर्सनैलिटी जिनका नाम है करतार सिंह सराभा, 1896 टू 1915, मतलब टोटल इनका जो जीवन काल रहा है वो रहा है 19 साल। बर्थ एनिवर्सरी इनकी ट्वेंटी फोर्थ मई को सेलिब्रेट की गई। इंडियन क्रांतिकारी थे जिनका जन्म सराभा नाम के गांव पंजाब में हुआ। ये गदर पार्टी के मेंबर बने, ठीक है। गदर पार्टी का ओरिजिनेशन जो है वो कोरेगांव में 1913 में इसकी स्थापना की गई ताकि ब्रिटिश रूल को हटाया जा सके, एंड ये इसके one of the most active members थे। इन्होंने पंजाबी इश्यू जो गदर न्यूज़पेपर का है उसको स्टार्ट किया। इंडिया लौटने के बाद उन्होंने इंडियन सोल्जर्स को मोबिलाइज करना स्टार्ट किया क्रांति करने के लिए, और साइमल्टेनियसली एक छोटा सा सेटअप जो small scale arms manufacturing unit का लुधियाना में डाला। इनको ला और कंस्पिरेसी केस जो यहाँ पर भी एक बनाया गया, उसके लिए सेडिशन के चार्जेस लगाए गए, राष्ट्रद्रोह के चार्जेस लगाए गए और उनको 1915 में एग्जीक्यूट कर दिया गया उनके कंपेट्रिएट विष्णु गणेश पिंगले के साथ। तो भाई ये थी भाई हमारी current affairs, weekly current affairs. अब आपकी वीक मई का एक और वीक का Current Affairs बचा हुआ है। रेस्ट जैसे कि मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दूं कि भाई आ, जो हमारा CDS का कोर्स है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, है ना। CDS का जो बसंतर वन का बैच है उसका, सॉरी सॉरी बसंतर वन CDS one twenty twenty five का इंट्रोडक्शन सेशन हो चुका है। लाइव क्लासेस आज शाम को स्टार्ट हो जाएंगी। जिस टाइम पे आप वीडियो देख रहे होंगे उसके आधे घंटे बाद ये जो क्लासेस है स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए eight eight three nine nine six one one five eight पर डीएम कीजिए। डिटेल्स के लिए मैं डिटेल्स आपका शेयर कर दूंगा। जितना जल्दी हो जाए उतना जल्दी आप ज्वाइन कीजिए, क्योंकि लाइव क्लासेस को एक्यूमुलेट नहीं होने देना है। हम बहुत इन डेप्थ तरीके से सिलेबस कंप्लीट करने जा रहे हैं, तो आपके लिए चीज़ें फिर बाद में बढ़ सकती हैं। इसीलिए कोशिश कीजिए कि आप अभी से इस कोर्स को परचेज कर लीजिए, ठीक है।